Hello friends, welcome to my YouTube channel Unity Classes. मैं हूं अमरजीत और फ्रेंड्स इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि 2020 का जो यूपी गवर्नमेंट बीएड के लिए एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसके मॉडल पेपर के बारे में। और इसके पहले वीडियो में जो है हम GK के जो 50 क्वेश्चन आते हैं जो टोटल 100 नंबर के होते हैं, क्योंकि एक क्वेश्चन जो होता है वो दो नंबर का होता है, तो GK का जो हम पार्ट होता है उसको हम करा दिए हैं, तो आप जाकर पहला पार्ट का वीडियो देख सकते हैं। और इसमें हम डिस्कस करेंगे हिंदी का जो पेपर होता है उसके बारे में। 2020 जो है उसमें एंट्रेंस एग्जाम में हिंदी का जो क्वेश्चन था वो किस प्रकार से बना था, क्योंकि अभी जो एग्जाम होने वाला है हिंदी का क्वेश्चन भी उसी प्रकार से बनता है, लेकिन जो उसमें है क्वेश्चन बस अलग कर दिए रहते हैं, लेकिन पैटर्न जो होता है वो सेम होता है। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। यदि आपको किसी भी बुक का जो है PDF चाहिए, जैसे आदित्य हिंदी पब्लिकेशन हो गया, या फिर इसका जो यूपी गवर्नमेंट बीएड का एंट्रेंस एग्जाम है इसके बुक का PDF, या फिर मॉडल टेस्ट पेपर, या फिर इसके अलावा जो भी PDF होता है हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। और वो जो मिलता है वो मिलता है हमारे व्हाट्सअप ग्रुप ग्रुप में। और आप व्हाट्सअप ग्रुप कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें कमेंट बॉक्स में लिंक होगा और व्हाट्सअप नंबर भी होगा, वहाँ से जो है आप डायरेक्ट वहाँ पर जुड़ सकते हैं। और फिर यहाँ हम देखेंगे जो हिंदी का जो पेपर है इसमें टोटल क्वेश्चन होते हैं पचास, और ये जो होते हैं ये सौ नंबर के होते हैं, क्योंकि इसका भी जो एक क्वेश्चन होता है वो होता है दो नंबर का। और ये जो होता है प्रश्न पत्र एक में, क्योंकि प्रश्न पत्र एक में जो पूछता है आपका पूछता है GK प्लस हिंदी, और टोटल जो होते हैं वो होते हैं दो सौ नंबर के। पचास पचास क्वेश्चन इसके, पचास क्वेश्चन इसके, लेकिन नंबर इसके सौ नंबर इसके, सौ नंबर हिंदी के। तो यहाँ पर हम हिंदी के बारे में देखेंगे और वीडियो के लास्ट तक बने रहेगा। और यदि मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करिएगा। और कोई गलती हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, या क्योंकि हो सकता है कोई करेक्शन आप कर सकें। यहाँ पर हम देखेंगे इक्यानवा क्वेश्चन, क्योंकि इक्यानवे अरे इक्यान इक्यावन से जो है वो हिंदी का आता है और एक से पचास तक जो रहता है वो GK का सामान्य ज्ञान जो है वो रहता है। तो यहाँ पर जो है हिंदी का क्वेश्चन है। इक्यानवा देखेंगे, इक्यानवा जो यहाँ पर दिया हुआ है, इक्यावन नंबर फिफ्टी वन क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि इसमें से पृथ्वी कौन सा शब्द है। इसमें से पृथ्वी जो है, इसमें से पृथ्वी जो है वो कौन सा शब्द है। और ये जो क्वेश्चन है 2020 जो एग्जाम हुआ था यूपी गवर्नमेंट बीएड के लिए एंट्रेंस एग्जाम, उसका जो है ये पेपर हुआ था। तो यहाँ से देख सकते हैं कि किस प्रकार से जो है क्वेश्चन बनते हैं। तो यहाँ पर दिया हुआ है कि इसमें से पृथ्वी जो है कौन सा शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा तत्सम। इसमें से पृथ्वी जो है वो होता है तत्सम शब्द, क्योंकि तत्सम में जो होता है तत् प्लस सम को जो है मिलाकर बनता है, और इसका जो है ज्यों का त्यों जो है हम प्रयोग में लाते हैं। जैसे अग्नि हो गया, वायु हो गया, माता हो गया, प्रकाश हो गया, ये सब जो होते हैं शब्द होते हैं, ये होते हैं तत्सम। तो इसमें पृथ्वी जो है वो है तत्सम शब्द। तो आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि संप्रदान का परसर्ग जो है संप्रदान का क्या है? तो यहाँ पर हो जाएगा, आप देखते हैं संप्रदान के लिए, तो संप्रदान के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, संप्रदान के लिए। फिर आगे है तिरपन क्वेश्चन जो फिफ्टी थ्री दिया है कि मैं चित्र बना रहा हूँ, वाक्य में काल है। मैं चित्र बना रहा हूँ अर्थात जो है मैं चित्र बना रहा हूँ, जैसे हम यहाँ पर वीडियो बना रहे हैं तो ये कौन सा काल है? ये है वर्तमान। तो यहाँ पर जो हो जाएगा चित्र बना रहा हूँ, तो इसका आंसर हो जाएगा वर्तमान। तो देख सकते हैं कितना किस प्रकार से इजी क्वेश्चन बनते हैं। इसी प्रकार से हर एक बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, बस क्वेश्चन जो है अलग बनाए जाते हैं, लेकिन पैटर्न जो है एक ही रहता है। यहाँ पर दिया हुआ है कि आलू किस भाषा का शब्द है, आलू जो है वो किस भाषा का शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा पुर्तगाली। आलू जो है वो है पुर्तगाली भाषा का शब्द। जैसे हम और बत-, बात करेंगे पुर्तगाली भाषा के बारे में, जैसे आलपीन हो गया, आलपीन जो हम प्रयोग करते हैं वो भी पुर्तगाली भाषा है। या फिर तंबाकू जिसे हम खैनी बोलते हैं, तो तंबाकू जो है वो भी पुर्तगाली भाषा है। संतरा जो होता है वो भी पुर्तगाली भाषा होता है। गोदाम जो होता है वो भी पुर्तगाली भाषा होता है। और जो पिस्तौल जिसको हम रिवाल्वर बोलते हैं, जो पिस्तौल होता है ये भी पुर्तगाली भाषा होता है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि जैसे यहाँ पर आलू पूछा है कि किस शब्द का भाषा है, तो पुर्तगाली भाषा है, तो हो सकता है अगले बार चेंज कर दे। तो इसके अलावा जो होता है आलपीन हो गया, काजू हो गया, संतरा हो गया, मिस्त्री हो गया, तंबाकू हो गया, पिस्तौल, गोदाम, इस्पात जो है ये सभी जो हैं पुर्तगाली भाषा हैं। फिर यहाँ पर पचपन क्वेश्चन देखेंगे कि स जो षटकोण वाला स होता है, वर्ण का उच्चारण, उच्चारण जो है ये किस स्थान से होता है? दांत से होता है, मूर्धा से होता है, तालु से होता है, कंठ से होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा हमारा बी, बी मूर्धवा, मूर्धा। क्योंकि हम जब षटकोण वाला स को बोलते हैं स, तो इसमें क्या होता है कि जीभ जो होती है वो आधा ऊपर की ओर टूट के, टूटी मतलब आधा जो है ऊपर की ओर लटकी होती है और जो है जिह्वा में स्पर्श करती है, तो इसे हम मूर्धवा बोलते हैं। इसके अलावा जो, जो मूर्धवा शब्द होता है, जैसे ट हो गया, ठ हो गया, ड हो गया, ढ हो गया, अड़ और स, ये जो होती हैं ये होती हैं मूर्धवा व्यंजन। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा बी, मूर्धवा। आप जो है बोलकर भी ट्राई कर सकते हैं। फिर आगे है यहाँ पर छप्पन क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा गूलर का फूल होना मुहावरे का अर्थ है। तो यहाँ पर जो दिया है गूलर का फूल हो जाना मुहावरे का अर्थ जो है वो क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा दुर्लभ वस्तु। जैसे कहा जाता है ना किसी को कि अरे गूलर का फूल हो गया, तो यहाँ पर हो जाएगा दुर्लभ वस्तु, मतलब जो अभी तक नहीं देखे थे, मतलब अचानक दिख रहा है, इस तरीके से जो हो जाएगा वो हो जाएगा दुर्लभ वस्तु। तो यहाँ पर जो है अब अगले बार जो है एग्जाम में पूछा जाएगा तो यहाँ पर मुहावरा जो है वो चेंज कर दिया जाएगा, तो इसलिए मुहावरा जो है उसमें दिया रहता है, लेकिन हो अगली बार जो है अलग जो है क्वेश्चन दे दिया रहता है। तो यहाँ पर जो छप्पन का हो जाएगा ये हो जाएगा सी, दुर्लभ वस्तु। फिर आगे है संतावन, यहाँ पर दिया है कि सूत, सूत जो है शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। तो प्रत्यय का मतलब होता है कि उसमें जोड़ना। तो सूत में जो है हम स्त्री बनाएंगे, सूत जो है ये मेल है और हमें फीमेल बनाना है, तो सूत में क्या जोड़ेंगे कि फीमेल बन जाएगा। तो यहाँ पर हो जाएगा सूत में आ जोड़ेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा सूता, और सूता का अर्थ होता है लड़की और सूत का अर्थ होता है लड़का। तो यहाँ पर हो जाएगा सूता, यदि आ जोड़ देंगे तो ता हो जाएगा, तो सूता का अर्थ होता है लड़की, जो कि हमें यहाँ पर स्त्रीवाचक बनाना था। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे पैरों से लेकर सिर तक का एक शब्द जो है क्या होगा। पैरों से लेकर सिर, सिर तक जो है एक शब्द क्या होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, आपाद मस्तक। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है पाद, पाद मतलब होता है पैर और मस्तक मतलब होता है सर। तो सर से लेकर पैर तक, यही तो पूछा है यहाँ पर, पैर से लेकर सर तक क्या हो जाएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, आपाद मस्तक। और फिर 59 देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है कि काव्य में भाव तथा कला के संदर्भ में, काव्य में भाव तथा कला के संदर्भ को बढ़ाने वाले कारक को क्या कहते हैं। तो जो काव्य दिया होता है उसके भाव और कला को बढ़ाने वाले को शब्द को क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं अलंकार। यहाँ पर अलंकार जो होता है किसी भी काव्य में भाव तथा कला के संदर्भ को बढ़ाता है। और अलंकार के बारे में हम बात करेंगे तो अलंकार दो प्रकार के होते हैं, शब्दालंकार और अर्थालंकार। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा कि भाव और कला जो होता है काव्य में उसका संदर्भ बढ़ा, बढ़-, बढ़ाने वाले कारक को क्या कहते हैं, तो उसको कहते हैं अलंकार। तो यहाँ से हो जाएगा डी। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे साठवां क्वेश्चन जो कि दिया हुआ है कि हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग्यकार निबंधकार कौन है। तो हिंदी के सर्वश्रेष्ठ जो हैं हास्य व्यंग निबंधकार कौन हैं, तो इनका आंसर हो जाएगा ए, हरिशंकर परसाई। हरिशंकर परसाई जी जो हैं हिंदी के सर्वश्रेष्ठ हास्य व्यंग निबंधकार जो हैं ये हैं। तो यहाँ से हो जाएगा ए, हरिशंकर परसाई। तो फ्रेंड्स वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि अभी आप वीडियो छोड़कर चले जाएंगे तो, अ, ज़्यादा बेटर नहीं रहेगा, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं किस प्रकार से इजी क्वेश्चन बने हैं और आगे जो है और टफ क्वेश्चन बने हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। और यहाँ पर हम इकसठ क्वेश्चन देखेंगे कि षडानन, षडानन जो है शब्द में सही संधि विच्छेद का निशान लगाइए। तो षडानन होता है, इसमें सही संधि विच्छेद कौन है इसके बारे में हम देखेंगे। तो क्या षड प्लस आनन होता है, सड़ा प्लस आनन होता है, पड़ा प्लस आनन होता है, तो षट प्लस आनन होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, षट प्लस आनन, क्योंकि जब यहाँ पर जो ट है, जो आधा ट है प्लस आ जब हम मिलाएंगे तो ये बन जाता है हमारा ड।
और बन जाता है ड। और यहाँ पर जो दिया है बड़ा आ दिया है तो यहाँ पर हो जाएगा डा, तो इसका आंसर हो जाएगा सडा नंद। क्योंकि इस तरीके से और भी बनते हैं, जैसे दिग, दिगंबर का होता है तो दिगंबर का दिग प्लस अंबर नहीं होता है, दिक आधा क जो होता है दिक प्लस अंबर, तो जो आधा क होता है वो और आ मिलकर जो होता है वो बन जाता है ग, तो वहाँ पर हो जाता है दिगंबर। तो इसी प्रकार से ये जो आधा ट है और यहाँ पर आ है ये मिलकर बन जाएगा ड, तो हो जाएगा डा, तो यहाँ पर हो जाएगा सडा नन। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे बासठवां सिक्सटी टू क्वेश्चन कि चक्रधर शब्द है, चक्रधर जो है वो शब्द है, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा चक्रधर शब्द जो है इसका आंसर हो जाएगा योग रूढ़, इसका आंसर हो जाएगा सी योग रूढ़। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि चक्रधर, जैसे चक्र प्लस धर से मिलकर जो है वो बना होता है चक्रधर। और इसका मतलब यह होता है कि जैसे दो कोई भी शब्द हों उसका विशेष अर्थ निकाला जाए, उसके अर्थ का जो होता है विशेष अर्थ जो है वो निकाला जाए। जैसे चक्र और धर, चक्र और धर जो है इसको हम जोड़ेंगे तो चक्रधर बन, बनेगा, जिसे हम कह सकते हैं कि चक्र को धारण करने वाला चक्रधर, अर्थात चक्र को धारण करने वाला चक्रधर होते हैं उनको हम विष्णु जी भी कहते हैं। विष्णु जी को जो है हम ये कहते हैं चक्रधर। तो ये जो है योग रूढ़ है, तो यहाँ पर इसका बासठ का आंसर हो जाएगा सी योग रूढ़। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे तिरसठवां क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम जो है वो है। निम्नलिखित में से अनिश्चयवाचक सर्वनाम जो है वो कौन है? तो यहाँ हो जाएगा कुछ। अनिश्चयवात, अनिश्चयवाचक मतलब होता है कि उसका कोई निश्चय ही नहीं हो। तो जैसे कुछ है, जैसे ये, और हम यहाँ पर देखेंगे जैसे यहाँ पर दिया हो यह, यह मतलब एक निश्चय है कि यह जो है कुछ है। और कौन, कौन का मतलब जिसे हम कौन कहेंगे तो उसके बारे में हम बात करेंगे कि वो कौन है, और क्या के बारे में भी बात करेंगे कि वो क्या चीज़ है। लेकिन कुछ जो है ये अनिश्चय है, कुछ का मतलब कितना होगा ये कोई जो है इसका निश्चय नहीं है। तो यहाँ पर जो है सर्वनाम अनिश्चयवाचक सर्वनाम जो है वो क्या है, तो यहाँ पर हो जाएगा कुछ, तो इसका आंसर हो जाएगा ए। और फिर आगे है कि संबंध बोधक अव्यय किसके द्वारा प्रयुक्त होते हैं, तो संबंध बोधक अव्यय जो होते हैं वो किसके द्वारा प्रयुक्त होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, संज्ञा अथवा सर्वनाम। संज्ञा अथवा सर्वनाम के जो है इसके साथ प्रयुक्त होते हैं संबंध बोधक अव्यय। जैसे संबंध बोधक अव्यय जो होता है वो संज्ञा और सर्वनाम के जो है संज्ञा अथवा सर्वनाम में प्रयुक्त होते हैं। जैसे किसी का दूसरे के साथ संबंध प्रकट होता है उसे हम संबंध, संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे संबंध बोधक का मतलब क्या होता है, संबंध बोधक का मतलब होता है कि जिन आविकारी शब्दों से संज्ञा अथवा सर्वनाम एक दूसरे से प्रकट होते हैं तो उसको हम बोलते हैं संबंध बोधक अव्यय। जैसे हम यहाँ पर एग्जाम्पल लेंगे कि मैं जो है रमेश के बिना नहीं जाऊंगी, तो मैं जो है यहाँ पर जो होगा वो होगा संज्ञा, अर्थात मैं जो होगा वो होगा सर्वनाम। और जैसे अब रमेश दिया है तो रमेश हो जाएगा संज्ञा, क्योंकि किसी व्यक्ति के नाम को जो है हम संज्ञा कहते हैं, तो रमेश जो हो जाएगा वो हो गया संज्ञा, और मैं जो है वो हो जाएगा सर्वनाम। और इसके जो बीच में आता है वो होता है संबंध बोधक अव्यय। जैसे इसके बीच में आएगा बिना, बिना जो है वो हो जाएगा संबंध बोधक, तो बीच का जो होता है वो होता है। तो यहाँ पर जो हो जाएगा किसके साथ प्रयुक्त होता है, तो संज्ञा और अथवा सर्वनाम, तो यहाँ से हो जाएगा इसका आंसर ए। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे पैंसठवां क्वेश्चन कि अस्थाई भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाला कारक क्या है। अस्थाई भाव जो होता है इसको जगाने और उद्दीप्त करने वाला कारक जो है वो कौन होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा विभाव। विभाव जो है अस्थाई भाव को जगाने और उद्दीप्त करने वाला जो है ये कारक होता है। और यदि विभाव की बात करूँ तो विभाव जो है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है आलंबन विभाव और एक होता है उद्दीपन विभाव। तो यहाँ पर जो पूछा है स्थायी भाव को जागृत करने वाला और उद्दीप्त करने वाला कारक कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा विभाव। फिर आगे है कि ज्यों त्यों निहारिए नेरे है न नहीं, त्यों त्यों खरी निकरे सा निकाई, पंक्ति में अलंकार है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा डी, पुनरावृत्ति, सॉरी पुनरुक्ति, पुनरुक्ति अलंकार, क्योंकि यहाँ पर जो है ज्यों ज्यों और त्यों त्यों, यहाँ पर जो है बार बार इसका पुनरावृत्ति हो रहा है, तो इसलिए ये हो जाएगा पुनरुक्ति अलंकार। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, पुनरुक्ति अलंकार। फिर यहाँ पर है सड़सठ क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि कौन सा शब्द शुद्ध है। यहाँ पर जो शब्द है वो कौन सा शब्द शुद्ध है, उज्ज्वल, मूर्ति, दीपक या इनमें से कोई नहीं। तो आप जब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बोलेंगे कि यहाँ पर जो है ये शब्द सही है उज्ज्वल, लेकिन नहीं, इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। इनमें से जो है कोई शब्द जो है वो शुद्ध नहीं है, क्योंकि जब आप उज्ज्वल लिखते हैं तो उज्ज्वल में जो ज होता है वो भी आधा रहता है, इस तरीके से उज्ज्वल लिखा जाता है। तो यहाँ पर जो है ये बड़ा ज कर दिया है, तो इसलिए जो है ये नहीं होगा, इसका आंसर हो जाएगा डी, इनमें से कोई नहीं। फिर आगे है निम्नांकित एक शब्द में उपसर्ग नहीं लगा है, तो ऐसा कौन सा शब्द है जिसमें उपसर्ग जो है वो नहीं लगा है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो है अतिक्रमण, तो अतिक्रमण में भी उपसर्ग जो है वो लगा है, क्योंकि अतिधन क्रमण हो जाएगा। प्रतिक्षण है, प्रतिक्षण में भी लगा है क्योंकि प्रतिधन क्षण हो जाएगा। और यहाँ पर है सुगम, सुगम में भी लगा है क्योंकि यहाँ पर हो जाएगा सुधन गम। लेकिन यहाँ जो दर्शन है इसमें नहीं लगा है, क्योंकि आप जब इसको करेंगे तो द धन शरण थोड़ा ही करेंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, दर्शन जो है इसमें उपसर्ग नहीं लगा है।
तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा डी, दर्शन। और फिर है उनसठवां, सॉरी उनहत्तरवां, यहाँ पर दिया हुआ है कि दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं। तो दृश्य काव्य के अंतर्गत जो हैं वो कौन आते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा ए, नाटक और प्रहसन। दृश्य काव्य, क्योंकि हम वहाँ पर देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं, तो नाटक जो है वो देखकर भी सुनकर भी आनंदित हुआ जा सकता है और प्रहसन भी हुआ जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा प्रहसन, नाटक और प्रहसन, जो कि दृश्य काव्य के अंतर्गत आते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, नाटक और प्रहसन। फिर आगे है सत-, सत्तरवां, सत्तर क्वेश्चन है। यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जो चिन्ह दिया हुआ है ये किसका है? ये जो यहाँ पर चिन्ह दिया हुआ है ये जो है वो किसका है? तो ये जो चिन्ह है ये है पुनरुक्ति बोध चिन्ह। ये जो है ये है पुनरुक्ति बोध चिन्ह, जिसे हम पुनरुक्ति सूचक चिन्ह भी कहते हैं। इसका मतलब हो गया जैसे कि हम यहाँ पर बोल रहे हैं कि रमेश जाता है, रमेश जाता है, और फिर यहाँ लिखेंगे महेश जाता है, सुरेश जाता है। तो यहाँ पर जो है नाम जो है नाम हम एक कर देंगे, लेकिन यहाँ पर जो जाता है और इसमें भी रमेश जाता है, महेश जाता है, सुरेश जाता है, तो हम यहाँ पर जाता जो है इसको न लिखकर इसको हम इस तरीके से कर देते हैं। तो इसका मतलब हो जाता है कि ये जो है यहाँ पर भी हो जाएगा महेश जाता है और रमेश जाता है और सुरेश जो है जाता है। तो इसको हम बोलते हैं पुनरुक्ति बोध चिन्ह। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रकृति के सुकुमार कवि कौन माने जाते हैं। तो प्रकृति के सुकुमार कवि जो हैं वो कौन माने जाते हैं? तो ये जो छायावाद के कवि हैं सुमित्रानंद पंत जी, इनको प्रकृति का सुकुमार कवि जो है माना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। और फिर आगे है कि स्वाभिमान, स्वाभिमान स्वाधीनता का प्रतीक है। तो स्वाभिमान और स्वाधीनता का प्रतीक जो है वो क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सिंह। सिंह जो है वो स्वाधीनता और स्वा-, स्वाभिमान का जो है प्रतीक है। और फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि अली शब्द के दो अर्थ हैं। अली मतलब क्या होता है? अली शब्द के जो हैं वो दो अर्थ हैं। तो कौन-कौन सा अर्थ है? तो इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पर भौरा और सखी। अली का मत-, अली जो है इसका पर्यायवाची यदि हम बात करें, अर्थात अर्थ जो है उसके अलग-अलग होते हैं। तो अली का मतलब होता है भ्रम भी होता है, कोयल भी होता है, सहेली भी होता है और सेतु भी होता है, और भौरा और सखी भी होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा इसका आंसर भौरा और सखी। अली का दो अर्थ है तो भौरा और सखी, ऑप्शन ए। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे चौहत्तरवां क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि वह बहुत बोलती है वाक्य में क्रिया विशेषण है। तो वह बहुत बोलती है वाक्य में क्रिया विशेषण है, तो इसका क्रिया विशेषण जो है वह हो जाएगा बहुत। यहाँ पर जो आंसर होगा वो होगा बी, बहुत, क्योंकि वह जो है वह वह जो है वह होगी संज्ञा और बोलना जो है इसका कर्म हो गया और बहुत जो है ये है इसका क्रिया विशेषण। तो यहाँ पर जो है ये होगा क्रिया विशेषण। यहाँ पर वह जो है सर्वनाम हो गया और यहाँ पर जो है बोलना जो है वो हो गया इसका कर्म हो गया और बहुत जो है ये हो गया क्रिया विशेषण। तो बहुत इस वाक्य में क्रिया विशेषण है तो क्रिया विशेषण जो है वो है बहुत, तो ऑप्शन हो जाएगा बी। फिर यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर देख सकते हैं उज्ज्वल, उज्ज्वल जो है इस तरीके से लिखा जाता है कि वहाँ पर जो है वहाँ पर दिया था कि कौन सा सही है, तो उज्ज्वल जो है यहाँ पे देख सकते हैं उज्ज्वल जो है इस तरीके से लिखा गया है। उज्ज्वल पद में संधि है, तो उज्ज्वल पद में जो है वो कौन सी संधि है, तो इसका आंसर हो जाएगा व्यंजन संधि। उज्ज्वल शब्द में जो उज्ज्वल पद में जो है वो होगा व्यंजन संधि। अब व्यंजन संधि क्यों होगा उसके बारे में हम देखेंगे, क्योंकि उज्ज्वल जो संधि विच्छेद करेंगे तो इसका संधि विच्छेद होता है उत प्लस उत प्लस ज्वल, उत प्लस ज्वल होता है। उत प्लस ज्वल को मिलाकर जो है वो बनता है उज्ज्वल। और फिर यदि हम यहाँ पर देखेंगे कि जो आधा त है और आधा त के अलावा जो आधा द होता है और आगे जो होता है वो होता है आधा ज और आधा झ आए, तो इसमें जो है ज, इसमें ज झ में ज जो होता है वो झ में पूरा कैपिटल झ में और ज में जो है वो बदल जाता है। तो यहाँ का जो ज होगा, यहाँ पर आधा जो त दिया हुआ है ज, ये बदल जाएगा आधा यहाँ पर ज में, तो त जो है वो बदल जाएगा ज में। तो इस, इसको जो हम कहते हैं वो कहते हैं व्यंजन संधि। जैसे इसके अलावा और भी है, जैसे हम कहते हैं सज्जन, सज्जन का यदि संधि विच्छेद करें तो स प्लस जन नहीं होता है, यहाँ पर होता है सत प्लस जन, जिसको मिलाकर हम बनाते हैं सतजन। जैसे और होता है सत जाति, सत जाति का सॉरी सज्जाति, सज्जाति जो होता है इसका जब हम संधि विच्छेद करेंगे तो इसका हो सज प्लस जाति नहीं होता है, यहाँ पर होगा आधा त प्लस जाति और इसको मिलाकर बन जा बन जाता है सज्जाति। तो यहाँ पर भी उज्ज्वल जो है इसको संधि विच्छेद करेंगे तो उत प्लस ज्वल, और इसका पूरा जब संधि विच्छेद को पूरा जब करेंगे तो इसका बन जाएगा उज्ज्वल। तो यहाँ पर जो है उज्ज्वल पद में संधि है तो इसका आंसर हो जाएगा व्यंजन संधि। और फिर हम छिहत्तरवां क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पर दिया हुआ है कि छायावादी युग, युग के प्रवर्तक हैं, तो छायावादी युग जो है इसके प्रवर्तक कौन है, तो इसका आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद, ऑप्शन ए। छायावाद के जो है युग प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद। फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि पावक शब्द जो है उदाहरण है, पावक शब्द जो है वो उदाहरण है, तो ये जो उदाहरण है ये है वृद्धि स्वर संधि का। तो पावक, पावक शब्द जो है वो है वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण जो है वो है पावक। अब यहाँ पर देखेंगे कि पावक जो है वो क्यों है, इसका उदाहरण जैसे ए आए, ए आए या फिर इसका बड़ा ए आए या फिर ओ आए या फिर बड़ा औ आए, जब ए आता है तो इसके बाद जो है कोई भी भिन्न स्वर आ जाता है। जब कोई भी भिन्न स्वर आ जाता है तो ए जो होता है इसका हो जाता है अय, ए जो होता है इसका हो जाता है अय, और ए जो होता है इसका हो जाता है आय, और ओ जो होता है इसका हो जाता है अव, और ए जो औ है इसका हो जाता है आव, आव। यदि हम यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो है औ है और इसका आव है और यहाँ पर दिया हुआ है पावक। तो जब हम इसको संधि विच्छेद में करेंगे तो यहाँ पर जब हम करेंगे तो ये करेंगे पौ, पौ धन, पौ धन अक, पौ धन अक। तो यहाँ पर जब ये बन जाएगा पौ जो है यहाँ पर इसका बन जाएगा आओ, तो यहाँ, यहाँ से जो है इसका हो जाएगा पा, और वक जो है यहाँ पर हो जाएगा वक, तो इसका हो जाएगा पूरा पावक। तो यहाँ पर जो है इसका जो है वृद्धि स्वर संधि का उदाहरण है। फिर आगे है यहाँ पर अठहत्तरवां क्वेश्चन, यहाँ पर दिया हुआ है कि सामान्यतया काव्य में कुल कितने भेद होते हैं। तो सामान्यतया काल में, काव्य में जो है वो कुल कितने भेद होते हैं, तो काव्य में जो होता है वो होता है दो भेद, एक होता है श्रव्य और एक होता है दृश्य। तो इसका आंसर हो जाएगा दो। काव्य में कितने भेद होते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा दो। फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि प्रसारण का विलोम शब्द है। प्रसारण जो होता है इसका विलोम शब्द क्या होता है, तो प्रसारण का मतलब होता है फैलाना, और यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा संकुचन। संकुचन का मतलब होता है सिकुड़ना, तो प्रसारण मतलब फैलाना का विलोम हो जाएगा आंकुचन, जिसे हम सिकुड़ना भी बोल सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। और फिर यहाँ पर दिया है कि लोक संस्कृति का जन्म हुआ है। लोक संस्कृति का जो जन्म हुआ है वो हुआ है कहाँ से, तो लोक मतलब होता है जनता, और जनता जो है वो पहले गांव में निवास करती थी, तो इसका आंसर हो जाएगा गांव। गांव में, गांव से जो है वो लोक संस्कृति का जन्म हुआ है। फिर आगे है कि कृपाण शब्द है। कृपाण शब्द जो है ये क्या है, तो कृपाण शब्द होता है तत्सम। अब तत्सम जो है कृपाण शब्द है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, तत्सम। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि बुद्धि भ्रमित होना मुहावरे का अर्थ क्या है। तो बुद्धि जो है वो भ्रमित होना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, चक्कर में पड़ना। तो बुद्धि जब भ्रमित हो जाती है तो जो इंसान जो है वो चक्कर में पड़ना, तो इसका आंसर हो जाएगा चक्कर में पड़ना अर्थात बुद्धि में भ्रमित होना। फिर आगे यहाँ पर दिया हुआ है कि शरीर से बोझ उतारना, शरीर से बोझ उतारने का अर्थ क्या होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भार टलना। जैसे होता है ना कि शरीर से बाज, बोझ जो है उतर गया तो मतलब भार टल गया। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, भार टलना। निम्न आगे है कि निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? निम्नलिखित में से रूढ़ शब्द कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा पशु। पशु जो है वो जो है रूढ़ शब्द है। तो चौरासी का जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए, पशु। यहाँ पर क्यों होगा? क्योंकि रूढ़ शब्द वे शब्द होते हैं जिसका कोई खंड करने पर कोई सार्थक शब्द नहीं बनता है। जैसे अब वाचनालय है तो यहाँ पर जो है वाच वचन धन आलय कर सकते हैं, समतल है समतल धन समतल धन अवतल कर अतल कर सकते हैं। और फिर सॉरी यहाँ पर समतल जो दिया है इसका भी खंडन कर सकते हैं। विद्यालय है विद्याधन आलय भी कर सकते हैं, लेकिन पशु का जब खंडन करेंगे तो यहाँ पर पशु धन सु करेंगे तो ये जो है कोई उस तरीके का संधि नहीं बनेगा। तो जिसका खंडन नहीं हो पाता है उसे ही हम जो है रूढ़ शब्द कहते हैं। तो ये इसका आंसर हो जाएगा पशु। और फिर आगे यहाँ पर देखेंगे कि महोत्सव में संधि है। महोत्सव जो है इसमें कौन सी संधि है? तो महोत्सव में जो संधि है वो है गुण संधि। महोत्सव में जो है वो है गुण संधि। अब गुण संधि के बारे में हम बात करेंगे कि जहाँ पर जब जहाँ पर भी दिया हो, अ दिया हो, आ दिया हो के आगे ई या बड़ा ई या फिर उ या बड़ा उ तथा री क्रमशः हो तो ए और ओ जो होता है और जो होता है और हो जाता है। तो इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं गुण संधि। जैसे महोत्सव दिया हुआ है तो महोत्सव का क्या होगा? महाधन उत्सव। तो जब इसको हम बराबर करेंगे, संधि बनाएंगे तो ये जो हो जाएगा महोत्सव। तो महोत्सव जो है वो है गुण संधि। और फिर है यहाँ पर अंबर का विलोम शब्द है। अंबर जो है उसका विलोम शब्द जो है वो क्या है? तो अंबर शब्द का विलोम शब्द जो है वो है अवनी। अंबर मतलब क्या होता है? अंबर मतलब होता है आकाश और अवनी मतलब होता है धरती। तो यहाँ पर जो हो जाएगा वो हो जाएगा अवनी। अवनी जो है ऑप्शन ए, यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। फिर आगे है कि मुझे कैसा शब्द है। मुझे जो है, मुझे जो है ये कैसा शब्द है? यहाँ पर मुझे जो है एक ऐसा शब्द, मध्यम पुरुष है, अन्य पुरुष है, उत्तम पुरुष है, प्रथम पुरुष है। तो ये जो है ये है उत्तम पुरुष। मैं जो है या फिर मुझे हो गया, ये होते हैं उत्तम पुरुष। तो सत्तासी का हो जाएगा सी, उत्तम पुरुष। फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि बहिर्मुखी में समास है। बहिर्मुखी जो है इसमें कौन सा समास है? तो इसमें जो समास है वो है अव्ययीभाव समास। बहिर्मुखी में अव्ययीभाव समास है, क्योंकि यदि अव्ययीभाव समास के बारे में हम बात करें तो अव्ययीभाव समास उसे कहते हैं जैसे जिस कोई समास का पूर्व पद अथवा पहला पद जो होता है वो होता है प्रधान। पहला पद जो होता है वो होता है प्रधान, तो उसे हम जो कहते हैं अभिभाव समास कहते हैं। जैसे बहिर्मुखी दिया हुआ है तो बहिर्मुखी में इसका जब हम विग्रह करेंगे तो इसका आंसर हो जाएगा बाहरी मुख वाला। तो बाहरी अर्थात पहला जो है वो सबसे प्रधान है, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा अभिभाव समास। तो बहिर्मुखी में जो समास है वो हो जाएगा अभिभाव समास। और फिर आगे है सूरदास की जो है साहित्यिक भाषा है, तो सूरदास जी जो है इनकी साहित्यिक भाषा क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा। सूरदास जी की जो साहित्यिक भाषा है वो हो जाएगा ब्रज भाषा। और ब्रज भाषा में ही उन्होंने सूर सरावली साहित्य लहरी जो है उन्होंने रचनाएं की हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ब्रज भाषा। फिर आगे है नब्बे, महाकाव्य में वर्णन है। महाकाव्य जो होता है उसमें क्या किस चीज़ का वर्णन किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए मानव जीवन के बृहद और व्यापक चित्रण का जो है वर्णन किया गया है महाकाव्य में। फिर यहाँ पर दिया हुआ है कि काली मिर्ची, काली मिर्ची जो है, काली मिर्ची में कौन सा समास है, तो काली मिर्ची में कौन सा समास है, तो इसका आंसर हो जाएगा ए कर्मधारय समास। काली मिर्ची में जो है वो है कर्मधारय समास। अब कर्मधारय समास के बारे में हम बात करेंगे, कर्मधारय समास जो है वो किसे कहते हैं, तो कर्मधारय समास का मतलब होता है कि उत्तर पद जो है वो प्रधान होता है। अब वहाँ पर जब हम देखे थे अभिभाव समास में, तो अभिभाव समास में क्या था कि प्रथम पद जो है वो पूर्व पद जो है वो प्रधान होता है, लेकिन यहाँ पर जो दिया है कर्मधारय समास में, तो कर्मधारय समास में जो होता है वो होता है उत्तर पद प्रधान तथा पूर्व पद और उत्तर पद में उपमेय अथवा उपमान का जो है विशेषण विशेषों का संबंध होता है, तो उसे हम जो कहते हैं वो कहते हैं कर्मधारय समास। कर्मधारय समास का यदि हम विग्रह करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा काली है जो मिर्ची, काली है जो मिर्ची, तो यहाँ पर जब ये समास बनेगा तो ये बन जाएगा कर्मधारय समास, तो इसका आंसर हो जाएगा ए कर्मधारय समास। और फिर आगे हम यहाँ पर देखेंगे कि उर्वशी किसकी काव्य कृति है, उर्वशी जो है ये किसकी काव्य कृति है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी रामधारी सिंह दिनकर जी का जो है उर्वशी काव्य कृति है। और फिर आगे है सन्यासी, सन्यासी का पर्यायवाची, पर्यायवाची क्या है, तो सन्यासी का पर्यायवाची जो है वो है बाबा नहीं होगा, यहाँ पर इसका पर्यायवाची होगा दंडी। दंडी जो है यहाँ पर इसका पर्यायवाची शब्द है, तो तिरानवे का जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी जी। और इसे हम बात करें सन्यासी जो हैं इनका हो जाएगा दंडी। और दंडी के अलावा भी यदि हम बोल सकते हैं तो विरत भी बोल सकते हैं और परिव्राजक भी बोल सकते हैं और फिर वैरागी भी बोल सकते हैं और इसके अलावा दंडी भी बोल सकते हैं। तो सन्यासी का पर्यायवाची हो जाएगा दंडी। फिर आगे है चौरानवे कि अद्भुत रस का अस्थायी भाव क्या है, तो अद्भुत जो है इसका अस्थायी भाव जो है वो क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा विस्मय।
विस्मय जो है अद्भुत रस का अस्थायी भाव है। फिर आगे है कि निम्नलिखित में से कौन सा कवि भक्ति काल के नहीं, नहीं है? तो भक्ति काल के कवि जो हैं वो कौन से नहीं हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा मतीराम। मतीराम जो है ये भक्ति काल के कवि नहीं है। बाकी ईश्वरदास, नाभादास, रहीमदास जी जो हैं ये हैं भक्ति काल के कवि हैं, लेकिन मतीराम जो है ये नहीं है। तो मतीराम इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिर आगे दिया है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। अशुद्ध वाक्य का चयन किया है तो यहाँ चयन करना है तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आज मैं विद्यालय नहीं जाऊँगा, क्या ये सही है? और फिर है कि बच्चों को काट कर फल खिला दो, क्या ये सही है? वाह सुंदर दृश्य है, क्या यह सही है? वह अत्यंत बुद्धिमान तथा बलशाली है, क्या यह सही है? तो इसमें से कौन सा सही है? तो यहाँ पर जो है आपको स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर जो सही है वो है बी। यहाँ पर जो सही है वो है बी, क्योंकि यहाँ पर जैसे मैं आज विद्यालय नहीं जाऊँगा, सही शुद्ध है। और यहाँ पर वाह सुंदर दृश्य, ये भी शुद्ध है। वाह वह अत्यंत बुद्धिमान तथा बलशाली, ये भी शुद्ध है। लेकिन यहाँ पर जो दिया हुआ है बी, वो अशुद्ध है। बच्चों को काट कर फल खिला दो, क्या बच्चों को काट कर कोई फल खिलाएगा? फल को काट कर बच्चों को खिला दो, ये सही होता है। लेकिन जब बच्चों को ही हम काट देंगे तो फल किसको खिलाएंगे? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, ये जो है पूरा अशुद्ध है। फिर आगे है कारवां। कारवां जो है किस विधा की रचना है? संतानवे जो क्वेश्चन दिया है उसमें दिया है कि कारवां जो है वो किस विधा की जो है वो रचना है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, कारवां जो है एकांकी विधा की रचना है। तो कारवां जो है ये है एकांकी विधा की रचना। और ये जो कारवां है इसको लिखे हैं भुवनेश्वर। भुवनेश्वर जो है इनके द्वारा एकांकी, भुवनेश्वर इनके द्वारा जो है एकांकी किया गया है। और फिर आगे है कि निम्नलिखित में से संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। अंठानवे जो है इसका दिया हुआ है कि उत्तर देने का यह ढंग ठीक नहीं है। संयुक्त वाक, संयुक्त वाक्य का जो है वो चयन करना है। तो यहाँ पर जो है और फिर है उसे गर्व है कि वह उच्च कुल में पैदा हुआ, दवा लो और बुखार कम हो जाएगा, यह बात सभी को स्वीकार्य है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दवा लो और बुखार जो है वो कम हो जाएगा। संयुक्त वाक्य हम उसे कहते हैं वह वाक्य जिनमें एक से अधिक जो है प्रधान उपवाक्य हो। तो यहाँ पर जो है दवा जो है ये खुद अपने आप में प्रधान है और बुखार कम हो जाएगा और ये भी अपने आप में प्रधान है। तो इसका आंसर हो जाएगा बुखार और दवा कम, बुखार कम और दवा लो जो है ये जो है दोनों प्रधान उपवाक्य हैं। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा सी। और फिर यहाँ पर है कि निन्यानवे कंजूसी से धन व्यय करने वाला जो है वो क्या कहलाता है? कंजूसी से धन जो कमाने वाला होता है उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं हम मित व्ययी। मित व्ययी को जो है हम कंजूसी से धन व्यय करने वाले को मित व्ययी भी कहते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा बी। फिर आगे दिया है सौवां, जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर दिया हुआ है कि विशेषणों की विशेषता बताने वालों को क्या कहते हैं? तो विशेषणों जो, विशेषण जो होते हैं इसकी विशेषता बताने वालों को क्या कहते हैं? तो इसकी जो विशेषता बताने वाले को हम क्रिया विशेषण नहीं कहते हैं, इसकी विशेषता बताने वाले को हम कहते हैं प्रविशेषण। विशेषणों की विशेषता बताने वाले को जो हम कहते हैं उनको कहते हैं हम प्रविशेषण। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करिएगा। और जेके का जो पार्ट होता है, जीके का जो पार्ट है, हम वो पहले पार्ट में करा चुके हैं, तो आप नहीं देखें तो आप देख लीजिए। इसी तरीके का जो UP BEd government entrance exam जो पेपर होता है, इसी तरीके के पेपर बनते हैं, पैटर्न सेम ही रहता है, बस क्वेश्चन जो है वो अलग-अलग तरीके के रहते हैं। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि किस प्रकार से क्वेश्चन ईजी और टफ जो है दोनों प्रकार से बने हैं। और ये जो टोटल हिंदी के क्वेश्चन बनते हैं वो बनते हैं पचास, और जो है ये सौ नंबर, नंबर जो मिलते हैं वो मिलते हैं सौ, क्योंकि एक क्वेश्चन जो होता है वो दो नंबर का होता है। तो और यदि आपको किसी भी बुक का PDF चाहिए और किसी भी सब्जेक्ट का PDF चाहिए तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में व्हाट्सअप लिंक रहेगा, उसके थ्रू आप ग्रुप में भी जुड़ सकते हैं, व्हाट्सअप नंबर रहेगा उसके थ्रू भी आप पा सकते हैं। और वो जो बुक होगा वो, वो बुक होगा आपको मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट, किसी भी प्रकार का उसका जो है आपको चार्ज पे नहीं करना है। और जो कोई भी ग्रुप में डिस्कशन या फिर ग्रुप में जो है PDF आपको पाना है तो आप ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में। यदि आपको चैनल वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक शेयर जरूर करिएगा। तो thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.